दोस्तों मीशो वायरल प्रोडक्ट के नाम से बहुत सारे प्रोडक्ट ऐसे जो बॉडी लोशन के नाम से मार्केट में आ चुका है, जो फुल बॉडी वाइटनिंग के दावा करते हैं और लोग इसे खरीदते भी है। लेकिन दोस्तों क्या सिर्फ कम पैसों में 200 या 300 रुपये में मिलने वाली ये प्रोडक्ट आपकी फुल बॉडी वाइटनिंग के लिए मदद करेगा या नहीं? बहुत सारे सवाल उठते हैं, इतनी कम पैसों में कैसे ये दे सकते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले एक ऐसी प्रोडक्ट की जिसका नाम है Abhigamyah, और इस प्रोडक्ट की हम बेनिफिट, साइड इफेक्ट, यूज़ सब कुछ इस वीडियो में क्लियर करेंगे और ये प्रोडक्ट आपको लेना चाहिए या नहीं ये भी हम बात करेंगे। दोस्तों अमेजन में इसकी प्राइस रखी गई टू एटी एट रुपीज़, फ्लिपकार्ट में टू फोर्टी रुपीज़ और मीशो पर और भी कम। दोस्तों इसका अगर हम इंग्रेडिएंट चेक कर ले तो इसमें आपको मिलेगा D M water, glycerin, lemon oil, aloe vera extract, vitamin E, cucumber extract, इसमें आपको मिलेगा almond oil, rose oil, lavender oil. इसके साथ साथ आपको बहुत सारे जिंक ऑक्साइड मिलेगा, टाइटेनियम डाइऑक्साइड मिलेगा, ब्रिंजोफेन मिलेगा आपको। तो इसके साथ साथ फ्रेगनेंस भी बेसिकली मिलाया गया। तो ये सब इंग्रेडिएंट के साथ साथ इसको बनाया गया। दोस्तों इसके अगर हम बेनिफिट की बात करें तो इसकी मेन जो बेनिफिट है वो है सन रेस से आपकी बॉडी को प्रोटेक्ट करना। सन की जो यूवी रेस है जिससे हमारे शरीर पर टैन आ जाता है उससे आपकी बॉडी को प्रोटेक्ट करना। उसके साथ साथ आपकी बॉडी को हमेशा मॉइस्चराइज रखना, आपकी बॉडी को 48 आवर्स तक मॉइस्चराइज रखना, सॉफ्ट रखना, कोमल रखना इसकी काम है। बेसिकली ये नेचुरल चीज़ है दोस्तों। ये जो बॉडी लोशन है आपकी बॉडी को जो टैन रहता है, बॉडी में टैन हो गया अगर आपकी, तो उस टैन को रिमूव करने में भी मदद करेगा। दोस्तों ये साथ साथ आपकी बॉडी को थोड़ी बहुत ग्लोइंग और लाइटनिंग करने में मदद करेगा। लेकिन बहुत लोग सोचते हैं कि ये जो लोशन है इससे आप काले से सीधा गोरे हो जाओगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। मैं फिर एक बार बता दूं, आप काले से गोरे नहीं होने वाले हो, ये इसी टाइप का लोशन नहीं है। और सिर्फ दो सौ रुपये में या ढाई सौ रुपये में अगर लोग काले से गोरे हो जाते तो दुनिया में कोई काले लोग नहीं रहते। तो दोस्तों ये जो लोशन है बेसिकली इसके काम है सन की जो यूवी रेस है उससे बचाना, SPF 15 प्लस है बॉडी लोशन है। आपकी जो सन टैन है वो धीरे धीरे रिमूव करना। अगर अगर स्किन के डेड सेल भर गए स्किन में तो उस डेड सेल को रिमूव करना, आपकी जो बॉडी है, आपकी जो स्किन है उसे थोड़ी बहुत लाइटिंग देना, मॉइस्चराइज रखना, यही बेसिकली इसकी काम है, ना काला से गोरा करना इसका काम है। तो ऐसा नहीं होता है और ऐसा होने भी नहीं है। तो इसमें बेसिकली मेन दो इंग्रेडिएंट्स है जो एलोवेरा और आलमंड, जो हमारी स्किन को मॉइस्चराइज रखते हैं, ना गोरा बनाते हैं। तो दोस्तों ये जो लोशन है इसके बारे में जो अफवाह थी कि ये गोरा बना देते हैं सीधे, ये बिल्कुल नहीं है। आप इसे मॉइस्चराइज़र के लिए और आप इसे एक सनस्क्रीन के हिसाब से आप इसे ले सकते हो, खरीद सकते हो, मीशो से बाई कर सकते हो, आप फ्लिपकार्ट से, अमेजन से बाई कर सकते हो। अगर आप इसे बाई कर ही लिए हो या करना चाहते हो तो इसकी यूज़ मैं बता देता हूँ। दोस्तों इसे हमेशा इस्तेमाल करना नहाने के बाद ही, नहाने के बाद थोड़ा सा अमाउंट में हाथ में लेकर आप पूरी बॉडी में इसे मसाज करना अच्छे से। जब तक ना आपकी बॉडी इस लोशन को एब्जॉर्ब कर ले तब तक आप इसे मसाज करते जाइए, और जब इसे लोशन को आपकी बॉडी एब्जॉर्ब कर लेगा तब इसे छोड़ देना है। तो दोस्तों आप नहाने के बाद एक बार लगाओ, आप रात में सोने से पहले भी एक बार लगा सकते हो। दोस्तों ये जो लोशन है ये बेसिकली केमिकल फ्री है और अच्छा है। इसकी साइड इफेक्ट की बात करें तो किसी भी तरह की अभी तक साइड इफेक्ट नहीं देखा गया है। लेकिन दोस्तों फिर एक बार मैं बता दूं कि वाइटनिंग इससे नहीं होने वाला है। अगर आप वाइटनिंग के लिए खरीदते हो तो आपके दिल टूटने वाला है ज़रूर है। तो दोस्तों इससे जुड़े अगर आपकी और भी कोई मन में सवाल रह गई तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। और ऐसे वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।